नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Pathsala Tech में। ओनली टेक नो फेक। दोस्तों, हम सभी ने कभी ना कभी तो train में सफ़र किया ही है और करते ही रहते हैं, और कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारा टिकट कंफर्म नहीं हो पाता है और ऐसे में हमें बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। हमें पता नहीं होता है कि कौन सा सीट वैकेंट है। तो आज का वीडियो जो है इसी टॉपिक पे है कि हम लोग कैसे पता करेंगे कि कौन सा सीट खाली है, कौन सा सीट खाली नहीं है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, तभी वीडियो समझ में आएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हाँ, शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
सबसे पहले अपने IRCTC apps को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ नीचे chart vacancy का ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का पेज खुलेगा। यहाँ पे आपको अपना train नंबर डाल देना है। उसके बाद आपको बोर्डिंग स्टेशन डालना है जहाँ से आपको train पकड़ना है। उसके बाद गेट train चार्ट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह का पेज खुलेगा। अब आप सिंपली देख सकते हैं यहाँ पे जो है ट्रेनों का क्लास कैटेगरी वाइज दिखाया गया है और उसमें कितनी सीटें खाली है उसको भी दिखाया गया है। आप जिस क्लास में सफ़र करना चाहते हैं उस क्लास पे जो है क्लिक कर देना है। जैसे आप अगर आप बी टू में सफ़र करना चाहते हैं तो बी टू पर सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं सीटों की संख्या को जो है अलग-अलग कलर में अलग-अलग सिंबल में दिखाया गया है। येलो कलर बताता है कि यह सीट जो है पार्शियली ऑक्यूपाइड है और पर्पल कलर का सिंबल बताता है कि यह जो है ऑक्यूपाइड है फुल जाने के लिए, और जो है ग्रीन कलर का सिंबल बताता है कि ये जो है पूरी तरह से सीट खाली है फुल जर्नी के लिए। आप जो है सीटों की संख्या पर क्लिक करके देख सकते हैं कि कौन सी सीट कहाँ तक खाली है। तो इस तरीके से अपने सीट का चयन कर लीजिए और वहाँ पे जो है टीटी से अपना टिकट उस सीट का बनवा लीजिए और आराम से यात्रा कीजिए।
हे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा और यह भी उम्मीद करता हूँ कि आगे आपको जो है train में किसी भी प्रकार का दिक्कत नहीं होने वाला है। तो, तो दोस्तों, अपना सपोर्ट और प्यार इसी तरह बरसाते रहिए और वीडियो को फटाफट शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। jai hind, Jay Bharat.